Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं ncertpsychology class12th के चैप्टर नंबर 3 जीवन की चुनौतियों का सामना के अंतर्गत सकारात्मक स्वास्थ्य के विकास को सुसाध्य बनाने वाले कारकों के बारे में। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। ऐसे अनेक कारकों की पहचान की गई है जो हमारे सकारात्मक स्वास्थ्य यानी Positive Health के विकास को सुदृढ़ बनाते हैं। यहाँ ये जान लेना जरूरी है कि स्वास्थ्य का मतलब केवल वो स्थिति नहीं जब हमारे शरीर में कोई रोग ना हो या किसी प्रकार की अशक्तता ना हो, यानी अशक्तता यानी कमजोरी। तो अगर हम किसी बीमारी से ग्रस्त नहीं हैं और साथ ही साथ हम कमजोर नहीं हैं तो ये स्थिति हमारे स्वास्थ्य को नहीं बताती, बल्कि स्वास्थ्य का मतलब शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक कुशल क्षेम से है। जब कोई व्यक्ति शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक तौर पर स्वस्थ और प्रसन्न होता है तो वो अवस्था ही व्यक्ति का स्वास्थ्य कहलाती है। सकारात्मक स्वास्थ्य के अंतर्गत निम्नलिखित निर्मितियां आती हैं, यानी सकारात्मक स्वास्थ्य निम्नलिखित विशेषताओं या गुणों के द्वारा निर्मित होता है, बनता है। इनमें क्या-क्या विशेषताएं आती हैं? सबसे पहला है स्वस्थ शरीर। उसके बाद व्यक्ति के जो व्यक्तिगत संबंध है यानी पर्सनल रिलेशंस है वो उच्च गुणवत्ता वाले हों, हाई क्वालिटी के हों। उसकी लाइफ का एक एम हो, उद्देश्य हो और उस उद्देश्य का उसे बोध हो, यानी व्यक्ति को अपने जीवन के उद्देश्य के बारे में जानकारी हो, ज्ञान हो। आत्ममान यानी सेल्फ रिस्पेक्ट, जीवन के कृत्यों में प्रवीणता, यानी व्यक्ति अपने जीवन में जो भी कार्य करे वो पूरी दक्षता के साथ, मास्टरी के साथ करे, यानी उसमें एक्सपर्ट हो। दबाव, अभिघात तथा परिवर्तन के प्रति स्थिति स्थापन, यानी जब भी स्ट्रेस की सिचुएशन आए, अभिघात यानी सदमे की स्थिति हो या फिर जीवन में किसी प्रकार का परिवर्तन आए, तो इन तीनों ही परिस्थितियों में व्यक्ति फिर से अपने स्थान पर वापस आ जाए, यानी अपनी स्थिति में वापस आ जाए जैसा वो दबाव, अभिघात या परिवर्तन के पहले था, यानी व्यक्ति सामान्य अवस्था में था तो दबाव, अभिघात यानी सदमा तथा जीवन में परिवर्तन आने पर व्यक्ति समायोजन करके फिर से पूर्व वाली स्थिति में आ जाए, तो इसको स्थिति स्थापन कहते हैं। ये सारी विशेषताएं सकारात्मक स्वास्थ्य की हैं। कुछ ऐसे कारक हैं जो दबाव के प्रतिरोधक का कार्य करते हैं। प्रतिरोधक कारक यानी वो कारक जो कि व्यक्ति को स्ट्रेस से उबरने में सहायता करते हैं और व्यक्ति के सकारात्मक स्वास्थ्य यानी Positive Health को सुकर बनाते हैं, आसान बनाते हैं। वे कारक हैं आहार, व्यायाम, सकारात्मक अभिवृत्ति, सकारात्मक चिंतन और सामाजिक अवलंब। इनको हम एक एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आहार की। जब व्यक्ति संतुलित आहार लेता है यानी बैलेंस डाइट लेता है तो ये बैलेंस डाइट व्यक्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसके कारण व्यक्ति की मनस्थिति ठीक होती है, यानी जब हम संतुलित आहार लेते हैं तो हमारा मूड ठीक रहता है, इससे हमें एनर्जी मिलती है, हमारी पेशियों को पोषण मिलता है। पेशियां यानी मसल्स, परिसंचरण को समुन्नत करता है, परिसंचरण यानी ब्लड सर्कुलेशन, तो ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, विभिन्न प्रकार की बीमारियों से रक्षा करता है और प्रतिरक्षक तंत्र को सशक्त बनाता है, यानी जो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसे मजबूत बनाता है और व्यक्ति को बेटर फील करा सकता है, जिससे व्यक्ति जीवन में दबावों का सामना अच्छी तरीके से कर सके। हेल्दी लाइफ के लिए जरूरी है कि व्यक्ति संतुलित आहार ले और उसमें विविध प्रकार का आहार हो, यानी हर तरह के पोषक तत्व हो और भोजन में विविधता हो। किसी भी व्यक्ति को कितने न्यूट्रिशन या पोषण की जरूरत है ये इस पर डिपेंड करता है कि व्यक्ति कितना एक्टिव रहता है, यानी उसकी एक्टिविटी का लेवल क्या है, उसकी आनुवंशिकता किस प्रकार की है, किस तरह की जलवायु में रहता है और उसका हेल्थ हिस्ट्री क्या है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पौष्टिक भोजन लेते हैं और अपने वेट को बहुत अच्छी तरह से मैनेज कर लेते हैं। वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मोटापे का शिकार हो जाते हैं। जब व्यक्ति स्ट्रेस में होता है तो वो ऐसा खाना खाता है जो कि आराम देने वाला होता है, यानी कंफर्ट फूड। व्यक्ति अपने मूड को सही करने के लिए या डिप्रेशन को कुछ देर के लिए अवॉइड करने के लिए इस तरह का भोजन करता है जिसमें नमक, चीनी और फैट की मात्रा ज्यादा होती है। सकारात्मक स्वास्थ्य के विकास में सहायक दूसरा कारक है व्यायाम। व्यायाम यानी एक्सरसाइज। कोई भी व्यक्ति हेल्दी रहने के लिए अपनी लाइफ स्टाइल में व्यायाम को शामिल कर सकता है। जब हम नियमित व्यायाम करते हैं तो उससे वेट और स्ट्रेस इन दोनों को ही मैनेज करने में सहायता मिलती है। यानी एक्सरसाइज करने से जहां आपका वेट कंट्रोल में रहता है, वहीं स्ट्रेस को कम करने में भी एक्सरसाइज इम्पोर्टेंट रोल अदा करती है। व्यायाम के द्वारा तनाव यानी टेंशन, दुश्चिंता यानी एंजाइटी, अवसाद यानी डिप्रेशन, इनको घटाने में मदद मिलती है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए जो व्यायाम जरूरी है उस व्यायाम में तीन तरह की प्रक्रियाएं होनी चाहिए। सबसे पहला तनन या खिंचाव, जिसे स्ट्रेचिंग बोलते हैं, इनमें योग के आसन आते हैं। दूसरा है वायुजीवी व्यायाम, जिन्हें एरोबिक्स एक्सरसाइजेस कहते हैं, जिनसे हमारी सांस की गति तेज होती है, जैसे दौड़ना, तैरना, साइकिल चलाना वगैरह। जहां स्ट्रेचिंग व्यक्ति को रिलैक्स करती है, वहीं एरोबिक्स एक्सरसाइजेस यानी वायुजीवी व्यायाम, जिनसे व्यक्ति की सांस की गति तेज होती है, उसके द्वारा शरीर के भाव प्रबोधन स्तर में वृद्धि होती है। भाव प्रबोधन स्तर यानी अराउजल। व्यायाम व्यक्ति के लिए दबाव प्रतिरोधक का कार्य करता है। दबाव प्रतिरोधक यानी दबाव को, स्ट्रेस को दूर करने का कार्य करता है, कम करने का कार्य करता है। और व्यायाम के द्वारा व्यक्ति स्ट्रेस से उबर जाता है।
व्यायाम व्यक्ति में मानसिक, शारीरिक कुशल क्षेम का अनुभव कराता है, यानी व्यक्ति शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और प्रसन्न अनुभव करता है। उस समय भी जब व्यक्ति सामान्य अवस्था में है और उस समय भी जब व्यक्ति के जीवन में नकारात्मक घटनाएं घट रही हों। अगला कारक है सकारात्मक अभिवृत्ति, पॉजिटिव एटीट्यूड। सकारात्मक अभिवृत्ति यानी पॉजिटिव एटीट्यूड के द्वारा व्यक्ति Positive Health और वेल बीइंग को आसानी से प्राप्त कर सकता है। बहुत सारे ऐसे कारक हैं जो कि व्यक्ति को पॉजिटिव एटीट्यूड की ओर ले जाते हैं, यानी कि व्यक्ति का नजरिया, व्यक्ति का दृष्टिकोण सकारात्मक हो, पॉजिटिव हो। ये कारक हैं वास्तविकता का सही प्रत्यक्षण। वास्तविकता यानी व्यक्ति रियलिटी को समझ सके, उसका परसेप्शन कर सके, अपनी योग्यताओं, अपनी क्षमताओं को सही तरीके से जान पाए, प्रत्यक्षीकरण कर पाए। व्यक्ति के जीवन में एक उद्देश्य हो, एक लक्ष्य हो और साथ ही व्यक्ति में उत्तरदायित्व की भावना हो, यानी व्यक्ति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे। दूसरे व्यक्तियों के भिन्न दृष्टिकोण को स्वीकार करना, यानी इस बात को एक्सेप्ट करना कि दूसरे व्यक्तियों के विचार, उनकी सोच, उनका नजरिया हमसे अलग हो सकता है, तो दूसरे व्यक्ति अगर हमसे अलग हैं तो भी उन्हें स्वीकार करना। और सहिष्णुता का होना, सहिष्णुता यानी सहनशीलता, दूसरे व्यक्तियों को अपने समान समझना और अपनी सफलता और असफलता के लिए खुद को जिम्मेदार मानना, यानी जब व्यक्ति को सफलता मिल रही है तब उसका श्रेय वो ले, लेकिन जब असफलता मिल रही है तब भी अपनी गलती को स्वीकार करे। समाज और जीवन में होने वाले परिवर्तन और नए-नए विचारों को खुले दिल से अपनाए और व्यक्ति का विनोदी स्वभाव हो, यानी व्यक्ति खुशमिजाज हो, हँसी मजाक करने वाला हो, जिससे व्यक्ति अपने ऊपर भी हंस सके। ये सभी कारक व्यक्ति को पॉजिटिव एटीट्यूड की ओर ले जाते हैं, यानी व्यक्ति का जो नजरिया है वो सकारात्मक बनता है। और जब व्यक्ति का नजरिया, दृष्टिकोण सकारात्मक होता है, यानी पॉजिटिव एटीट्यूड होता है, तब व्यक्ति चुनौतियों का सामना आसानी से कर लेता है और स्ट्रेस से डील कर पाता है, उसे मैनेज कर पाता है। अगला कारक है सकारात्मक चिंतन यानी पॉजिटिव थिंकिंग। पॉजिटिव थिंकिंग के कारण व्यक्ति दबाव का सामना कर सकता है और उसे कम भी कर सकता है। आशावाद का संबंध मनोवैज्ञानिक और शारीरिक कुशल क्षेम से है, यानी जब हम आशावादी होते हैं तो हम शारीरिक और मनोवैज्ञानिक तौर पर स्वस्थ और प्रसन्नचित्त रहते हैं, क्योंकि आशावाद के कारण हम जीवन में अनुकूल परिणामों की प्रत्याशा करते हैं, यानी हम ये उम्मीद करते हैं कि हमारी लाइफ में जो कुछ भी होगा वो अच्छा होगा। अलग-अलग व्यक्ति दबाव का सामना अलग तरीके से करते हैं। जो लोग आशावादी होते हैं यानी पॉजिटिव होते हैं, वो ये मानते हैं कि विपत्ति का सामना सफलतापूर्वक किया जा सकता है, यानी जीवन में कोई चुनौती, कोई समस्या, कोई संकट आया है तो हम उससे सफलतापूर्वक निपट सकते हैं। जबकि निराशावादी व्यक्ति चुनौती या संकट के समय में हमेशा अनर्थ की प्रत्याशा करते हैं। अनर्थ यानी कुछ बुरा होने की उम्मीद करते हैं। आशावादी व्यक्ति समस्या केंद्रित सामना करने की युक्तियों का उपयोग करते हैं। समस्या केंद्रित युक्तियां ये आपने पहले भी पढ़ी हैं, प्रॉब्लम ओरिएंटेड स्ट्रेटजीज, जिसमें व्यक्ति समस्या का समाधान करने का प्रयास करता है और इसके लिए व्यक्ति दूसरों से सलाह और सहायता भी मांगता है। लेकिन जो निराशावादी व्यक्ति होते हैं वो समस्या या दबाव के स्रोतों की उपेक्षा करते हैं, यानी उस समस्या का समाधान करने का प्रयास नहीं करते या उस स्रोत को दूर करने का प्रयास नहीं करते जिससे वो समस्या उत्पन्न हो रही है, बल्कि वो दूसरी ही युक्तियों यानी स्ट्रेटजीज को यूज करते हैं। ये स्ट्रेटजीज क्या हैं? जैसे उस लक्ष्य को छोड़ देना जिसमें दबाव के कारण बाधा पड़ रही है, यानी अगर स्ट्रेस के कारण किसी लक्ष्य को पूरा करने में बाधा आ रही है तो उस लक्ष्य को ही छोड़ देना, ये निराशावादी करते हैं। वो इस बात को ही नकार देते हैं कि दबाव मौजूद भी है। सकारात्मक स्वास्थ्य के विकास में सहायक कारकों में अगला कारक है सामाजिक अवलंब यानी सोशल सपोर्ट। सोशल सपोर्ट का मतलब ऐसे व्यक्तियों की उपलब्धता जिन पर हम विश्वास कर सकते हैं। किस बात का विश्वास? कि उन्हें हमारी परवाह है और उनके लिए हम मूल्यवान हैं, यानी हमारी कोई वैल्यू है और वो लोग हमें प्यार करते हैं। और भी सामान्य शब्दों में समझे, सोशल सपोर्ट का मतलब जब हम चुनौतियों का सामना कर रहे हों या स्ट्रेस का सामना कर रहे हों तो वो लोग जो हमारे साथ खड़े होते हैं, हमारी सहायता करते हैं, हमारी मदद करते हैं, वो सोशल सपोर्ट में आता है। क्योंकि जब हमें ये लगता है कि हमारे साथ कोई है जिसे हमारी परवाह है, जो हमें प्यार करता है, तो हम स्ट्रेस से बहुत जल्दी उबर जाते हैं। जब कोई व्यक्ति ये विश्वास करता है कि वो एक सोशल नेटवर्किंग का हिस्सा है, जिस सोशल नेटवर्किंग में लोग आपस में संप्रेषण करते हैं यानी कम्युनिकेट करते हैं और एक दूसरे के प्रति कर्तव्यों का निर्वाह करते हैं, तो व्यक्ति का यह विश्वास कि वो एक सोशल नेटवर्किंग का हिस्सा है या किसी समूह का हिस्सा है जहां पर लोग एक दूसरे की देखभाल, एक दूसरे की केयर करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, तब व्यक्ति सोशल सपोर्ट का अनुभव करता है। मान लीजिए एक परिवार है, उस परिवार में लोग एक दूसरे की केयर करते हैं, एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, एक दूसरे के प्रति उत्तरदायित्व या जिम्मेदारियां निभाते हैं और एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। और जब व्यक्ति को लगता है कि मैं इस परिवार का हिस्सा हूं और लोग मेरी भी केयर करते हैं, तब व्यक्ति सोशल सपोर्ट का अनुभव करता है। परिवार का मैंने उदाहरण दिया, इसके अलावा सोशल नेटवर्किंग में फ्रेंड सर्कल, आपके पड़ोसी, रिश्तेदार, ये सब लोग भी आ सकते हैं। व्यक्ति को जो सोशल सपोर्ट प्राप्त हो रहा है उसकी क्वालिटी यानी गुणवत्ता का सीधा संबंध व्यक्ति के स्वास्थ्य और कुशल क्षेम से होता है, जबकि जो सोशल नेटवर्किंग है वो कितनी मात्रा में है, यानी व्यक्ति के पास जो सपोर्ट है वो कितनी मात्रा में है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि व्यक्ति को जितने ज्यादा जानने पहचानने वाले लोग हैं या व्यक्ति का सोशल नेटवर्क जितना ज्यादा बड़ा होता है, उस नेटवर्क को बनाए रखने के लिए व्यक्ति को उतने ही ज्यादा समय की जरूरत होती है, यानी आप दूसरे लोगों को उतना ही समय दें, तभी आपका सोशल नेटवर्क आगे चलता रहेगा। मान लीजिए आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, तो उनके साथ अच्छे रिलेशनशिप बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि आप टाइम टू टाइम उनसे मिलते रहें, उनको फ़ोन पे बात करें या चैटिंग करें। इसमें समय बहुत लगता है और जिन लोगों से आप जुड़े हैं वो व्यक्ति आप पर समय-समय पर विभिन्न प्रकार की डिमांड्स रखते हैं और ये डिमांड्स अपने आप में स्ट्रेस डालने वाली होती हैं। इसीलिए कहा गया है कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपका सोशल नेटवर्क बहुत बड़ा हो तभी आप स्ट्रेस से उबर पाएंगे, बल्कि ये ज़रूरी है कि आपका सोशल नेटवर्क जो भी है वो गुणवत्तापूर्ण हो, यानी ज़रूरत पड़ने पर आपके साथ वो खड़े हों। स्टडीज बताती हैं कि वो महिलाएं जिनकी लाइफ में कोई क्लोज फ्रेंड थी, उन्होंने अपने जीवन में स्ट्रेस होने के बावजूद प्रेगनेंसी के दौरान कम डिप्रेशन का अनुभव किया या उन्हें कम चिकित्सीय जटिलताओं का सामना करना पड़ा। चिकित्सा जटिलताएं यानी कॉम्प्लिकेशंस, इससे ये पता चलता है कि सोशल सपोर्ट के कारण व्यक्ति डिप्रेशन और कॉम्प्लिकेशंस का सामना आसानी से कर सकता है। सोशल सपोर्ट व्यक्ति को दबाव के विरुद्ध एक संरक्षण देता है, प्रोटेक्शन देता है। वो व्यक्ति जिसे अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स का सपोर्ट प्राप्त होता है, स्ट्रेस होने पर भी कम टेंशन महसूस करते हैं और स्ट्रेस का सामना ज्यादा आसानी से और सफलतापूर्वक कर सकते हैं। सामाजिक अवलंब या सोशल सपोर्ट कई प्रकार का हो सकता है। मूर्त अवलंब, टेंजिबल सपोर्ट, यानी उस तरह का सपोर्ट जब व्यक्ति को धन, वस्तु या सेवा आदि की सहायता दी जाती है। उदाहरण के लिए एक बच्चा बीमार है और कई दिनों से स्कूल नहीं आ पा रहा, तो उसका फ्रेंड उसे अपने नोट्स दे देता है ताकि वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सके। तो यहाँ पर व्यक्ति को वस्तु और सेवा के द्वारा सहायता दी गई है, तो इस तरह का सपोर्ट मूर्त अवलंब या टेंजिबल सपोर्ट कहलाता है। दूसरे तरह का सपोर्ट सूचनात्मक अवलंब या इंफॉर्मेशनल सपोर्ट होता है, जिसमें व्यक्ति को सपोर्ट के तौर पर जानकारी या सूचनाएं दी जाती हैं। मान लीजिए एक बच्चा जो कि बोर्ड का exam देने वाला है और उसको लेकर वो स्ट्रेस में है, तो उसका एक फ्रेंड जो इस तरह के exam को पहले दे चुका है वो उसे एग्जामिनेशन से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन देता है, जिससे व्यक्ति एग्जामिनेशन प्रोसेस को पूरी तरह समझ ले और वो उसको exam को ठीक तरह से पास होने में हेल्प करता है। तो यहाँ पर व्यक्ति ने सूचना या जानकारी के द्वारा सहायता दी है, जिससे सामने वाला व्यक्ति स्ट्रेस का सामना सफलतापूर्वक कर सकता है। जब कोई व्यक्ति स्ट्रेस का सामना करता है तो वो दुख, चिंता और आत्मसम्मान में क्षति का अनुभव करता है, यानी उसे लगता है कि उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट कम हो गई है। ऐसे में उसके फैमिली और उसके फ्रेंड्स उसे इमोशनल सपोर्ट कर सकते हैं, यानी सांवेगिक अवलंब दे सकते हैं। इमोशनल सपोर्ट से मतलब जब वो उस व्यक्ति को इस बात के लिए आश्वस्त कर सके कि उन्हें उससे प्यार है, वो उनके लिए कीमती है और उन्हें उसकी परवाह है। तो इस तरह का सपोर्ट व्यक्ति को अवसाद, चिंता आदि से उबार लेता है। सोशल सपोर्ट के कारण मानसिक स्वास्थ्य में जो फायदा होता है वो दोनों ही पक्षों को प्राप्त होता है, यानी सहायता देने वाले व्यक्ति को भी और सहायता प्राप्त करने वाले व्यक्ति को भी, दोनों के ही मानसिक स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। सो व्यूअर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और देखते रहिए KB Thind class. धन्यवाद।